नमस्कार मित्रों, साथियों, अभिभावकों, प्यारे दोस्तों, Utthan Education के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करते हुए अत्यंत हर्ष हो रहा है कि 12th board exam समाप्त हो चुके हैं और बहुत से बच्चों के कमेंट्स, पेरेंट्स के कमेंट्स आ रहे हैं कि हम 12th के बाद BSTC, DElEd कैसे करें, कब फॉर्म भरे जाएंगे, योग्यता क्या होगी, कट ऑफ मार्क्स क्या रहेगा, परीक्षा का पैटर्न, प्रश्न पत्र किस प्रकार का रहेगा। तो my self M R Chaudhary आपके सामने मुखातिब हूँ इस विषय को लेकर के, और वीडियो को अंत तक सुनिएगा। इसके बारे में सही जानकारी और सटीक जानकारी आपके अपने Utthan Education चैनल पर लीजिए। BSTC basic school teaching certificate नाम का एक पाठ्यक्रम में 2 वर्षीय डिप्लोमा है। इसको करने के बाद आप लोग या बच्चे कक्षा 1 से 5 तक के विद्यार्थियों को राजकीय विद्यालयों में पढ़ाने की योग्यता अर्जित करते हैं। BSTC करने के बाद सरकारी नौकरी नहीं लगती है। ये एक सर्टिफिकेट कोर्स है, एलिजिबिलिटी है। इसके बाद आपको राजस्थान सरकार में नौकरी पाने के लिए रीट एग्ज़ाम देना पड़ता है। रीट को क्वालिफाई करने के बाद सीधी नियुक्ति या उसके बाद और एंट्रेंस एग्जाम भी करवाया जा सकता है। खैर, BSTC की चर्चा कर रहे हैं। <clears throat> BSTC का ये नाम भी प्रचलन में है, कुछ लोग इस नाम से भी जानते हैं, DElEd, diploma in elementary education. तो ये माध्यमिक शिक्षा निदेशालय का बीकानेर पंजीयक परीक्षाएं विभाग है, वो ये परीक्षा आयोजित करवाता है प्रतिवर्ष, और ये परीक्षा का जिम्मा अलग-अलग एजेंसियों को भी दिया गया था और दिया जा सकता है, दिया जा चुका है। तो परीक्षा कोई करवाए, कैसे करवाए, उससे हमें मतलब नहीं है। BSTC है क्या, DElEd है क्या, इसके बारे में जानकारी, इसके लिए क्या-क्या प्रश्न तुम्हारे दिमाग में स्वाभाविक रूप से उठ रहे हैं, उसको हमने यहाँ कंक्लूड करने का प्रयास किया है। सबसे पहले एलिजिबिलिटी, योग्यता क्या है। <clears throat> वे छात्र छात्राएं जो जिन्होंने 12th का एग्जाम दे दिया है और जिनके 12th में 50% से अबोव मार्क्स आने वाले हैं, जनरल ओबीसी कैटेगरी वाले, वो इस परीक्षा के लिए पात्र हैं, वो इस परीक्षा का फॉर्म भर सकते हैं, परीक्षा में बैठ सकते हैं। वे विद्यार्थी जिनके 12th में 50% नंबर आते हैं और वो जनरल कैटेगरी से रिलेशन रखते हैं, वो इसके योग्य हैं। आरक्षित वर्ग के विद्यार्थी ओबीसी, एससी, एसटी, इनके लिए 45% 12th की परीक्षा में होने आवश्यक है। यानी कि 45% से कम प्राप्तांक वाला, कम प्रतिशत अंक वाला यदि कोई विशेष योग्यजन या दिव्यांग नहीं है तो इसके लिए पात्र नहीं। ठीक है मित्रों, तो दो बातें आपके समझ में आनी चाहिए। 12वीं या 12th पास होनी चाहिए। जनरल संवर्ग, सामान्य संवर्ग, सामान्य श्रेणी वाले विद्यार्थियों के लिए 50% न्यूनतम अंक होने चाहिए।
ओबीसी, एससी और एसटी वर्ग वाले विद्यार्थियों के लिए 45 प्रतिशत अंक होने चाहिए और अदर स्पेशल कैटेगरी के हैं सीडब्ल्यूएसएन वगैरह दिव्यांग श्रेणी के, तो उनके लिए रिलैक्सेशन भी हो सकता है। दूसरी बात, एलिजिबिलिटी में एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बाद में उम्र का तकाजा है, तो 28 वर्ष से आपकी उम्र कम होनी चाहिए, यानी कि आप 17 से 28 साल की उम्र के हैं तो आप ये परीक्षा आसानी से दे सकते हैं, आप ट्वेल्थ पास हैं तब। अगला प्रश्न आता है एप्लीकेशन Form Date क्या होगी? तो अभी एप्लीकेशन फॉर्म जारी नहीं हुए हैं, कुछ ही दिनों में इसके आवेदन फॉर्म शुरू होने वाले हैं और जैसे ही आवेदन फॉर्म भरने शुरू हो जाएंगे विज्ञप्ति विभाग द्वारा जारी कर दी जाएगी। आपका अपना ये जो प्यारा सा चैनल है Utthan Education, ये आपको सबसे पहले सूचित कर देगा, लेकिन इससे के लिए आपको सतर्क रहना है। सामान्य तौर पर ये ट्वेल्थ के रिजल्ट के आसपास ही विज्ञप्ति जारी करते हैं, ठीक है। अब तक का ये सिस्टम रहा है। <clears throat> उसके बाद Exam Pattern क्या रह गया? हाँ मित्रों, जो ट्वेल्थ के बच्चे हैं जिन्होंने अब तक एग्जाम नहीं दिए हैं कॉम्पिटिटिव पृष्ठभूमि के, उनके ये समस्या रहती है। तो इसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, बहुविकल्पी प्रश्न या अ ब स द चार विकल्प में से एक विकल्प विकल्प जो सही है उसको सेलेक्ट करना है। ओएमआर सीट पर उस सही विकल्प का सर्कल गोला है वो ब्लैक करना, काला करना है। इस प्रकार का ये पैटर्न रहता है। इसके संबंध में आपका ये जो Utthan Education है वो तैयारी भी करवाएगा, ओएमआर सीट पर टेस्ट का आयोजन भी करवाएगा, तो वहाँ से आप बहुत अच्छा सीख सकते हैं। अगला हमारा विषय है, बिंदु है जो सीखना। Exam Pattern में एक बात और निकलकर सामने आती है, स्वाभाविक प्रश्न उठता है कि इसमें नेगेटिव मार्किंग होती या नहीं। तो फिलहाल नेगेटिव मार्किंग का इसमें कोई प्रावधान नहीं है, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि जो जिन प्रश्नों के आपको सही विकल्प आते हैं केवल उनको ही चूज करें, उनको ही सेलेक्ट करना है। सिलेबस क्या है? हाँ, सिलेबस बहुत सीधा साधा सिलेबस है। किस प्रकार का सिलेबस है ये? 2022 में जो बीएसटीसी एग्जाम का आयोजन हुआ था उसके लिए सिलेबस आपके सामने है। प्री डीएलएड एग्जामिनेशन 2022, प्रारंभिक शिक्षा में डिप्लोमा, सामान्य और संस्कृत, संस्कृत भाषा भाषी वाले जो विद्यार्थी हैं या जो ट्वेल्थ में वरिष्ठ उपाध्याय प्रवेशिका परीक्षा द्वारा करते हैं उनके लिए संस्कृत लैंग्वेज का सिलेक्शन किया जाता है या उनको करना चाहिए, उनमें वो अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं। बाकी वालों के लिए सिलेबस का रूप रेखा इस प्रकार है। एक पार्ट होता है सिलेबस में, वो है मेंटल एबिलिटी, मानसिक योग्यता, और इसके आपको 50 प्रश्न मिलते हैं। इसमें तार्किक योग्यता, रीजनिंग, एनालॉजी, दो वस्तुओं के आंशिक समानता या समरूपता, भिन्नता, डिस्क्रिमिनेशन यानी विभेदीकरण क्या अंतर है, रिलेशनशिप संबंध, पारिवारिक संबंध, सामाजिक संबंधों पर आधारित प्रश्न आता है, एनालिसिस करना और लॉजिकल थिंकिंग, तार्किक चिंतन के प्रश्न आते हैं। 50 प्रश्न होते हैं मेंटल एबिलिटी के, तार्किक परीक्षण योग्यता के। दूसरा पोर्शन, दूसरा जो खंड है वो जनरल अवेयरनेस ऑफ राजस्थान, यानी राजस्थान राज्य की सामान्य जानकारी रखने वाले विद्यार्थियों के लिए ये सबसे अच्छा पोर्शन है। इसमें हिस्टोरिकल एस्पेक्ट, ऐतिहासिक पक्ष, राजस्थान से संबंधित जितनी भी पुरानी घटनाएं हैं उनके बारे में, पॉलिटिकल एस्पेक्ट, राजनीतिक पक्ष, आर्ट, कल्चर एंड लिटरेचर, कला संस्कृति और साहित्य, आर्थिक पक्ष, जियोग्राफिकल यानी भौगोलिक पक्ष, लोक जीवन, सामाजिक पक्ष और पर्यटन पक्ष। ये जो हम नौवीं दसवीं में सामान्य राजस्थान सामान्य अध्ययन की किताब एक चलती है रही है वो पढ़ते हैं, उसका सारा मैटर वो इसके अंदर आता है और जिसको हमें अटेंड करना होता है। इसकी सामान्य समझ रखने वाला छठी सातवीं आठवीं की सोशल स्टडी एसएसटी यानी सामाजिक अध्ययन सामाजिक विज्ञान पढ़ने वाला और नौवीं दसवीं की राजस्थान का सामान्य ज्ञान से संबंधित जो विषय वस्तु है पाठ्यक्रम में उसको पढ़ने वाला, हमेशा अखबार समाचार पत्र एक दो पढ़ने वाला विद्यार्थी आराम से इसको क्वालिफाई क्लियर कर सकता। तीसरा इसका खंड है टीचिंग एप्टीट्यूड का, शिक्षण अभिक्षमता या शिक्षण अभिरुचि। इसके भी 50 प्रश्न हैं और इसके भी 50 प्रश्न हैं। शिक्षण अभिरुचि में, टीचिंग एप्टीट्यूड में शिक्षक में कौन-कौन से गुण होने चाहिए, कक्षा में किस प्रकार का व्यवहार किया जाना चाहिए, विद्यालय में किस प्रकार का व्यवहार किया जाना चाहिए, छात्र छात्राओं के साथ किस प्रकार का व्यवहार करना चाहिए, बच्चों को किस प्रकार सीखने के प्रति जागरूक, सृजनशीलता का उनमें विकास किया जा सकता है। इस प्रकार की हमारी खुद की मानसिक अभिक्षमता क्या है, हमारी अभिरुचि एक शिक्षक की अभिरुचि से मेल खाती है तो हम इस पोर्शन को बहुत अच्छे से कर सकते हैं। इनमें शिक्षक की संवेदनशीलता, जागरूकता और समाज के सभी वर्गों, सभी लिंगों, सभी जातियों, सभी प्रकार के प्राणियों के प्रति हमारा जो संवेदी व्यवहार है उसको लेकर के ये प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण होते हैं और बहुत सरल होता है। जैसा इसने लिखा है, शिक्षण अधिगम है, नेतृत्व गुण है, सृजनात्मक क्षमता क्रिएटिविटी है, सतत और व्यापक मूल्यांकन है, संप्रेषण कौशल है, भाषा भाषी विचार जिसको हम आपस में एक दूसरे को समझ सकते हैं, समझा सकते हैं, व्यावसायिक अभिवृत्ति है, आपका टीचिंग जॉब के प्रति किस प्रकार का रुख है, और सामाजिक संवेदनशीलता। इस प्रकार के प्रश्न आते हैं। ये सबसे सरल माना जाता है और इसे सबसे गंभीर भी माना जा सकता है क्योंकि इसमें प्रश्नों के लिए विकल्प सही होने के लिए अलग-अलग मार्किंग है, नंबर है। 50 प्रश्न आते हैं।
चौथा खंड भाषा भाषी है, भाषा योग्यता का है। इसमें दो भाषाओं का चयन करना होता है। अंग्रेजी कॉमन है, कंपलसरी है। हिंदी अथवा संस्कृत में से आप किसी एक का चयन करें जिस पर आपका कमांड है, जिसके बारे में आपको ज़्यादा जानकारी है, ज़्यादा समझ है। भाषा खंड से 50 प्रश्न आएंगे, जिसमें 20 प्रश्न इंग्लिश के आते हैं और 30 प्रश्न संस्कृत के अथवा 30 प्रश्न है वो हिंदी के आते हैं। ठीक है प्यारे मित्रों, 30 प्रश्न हिंदी के और 30 प्रश्न संस्कृत के। अब इन दोनों में से आपको किसी एक को सेलेक्ट, किसी एक को सेलेक्ट करना है, हिंदी अथवा संस्कृत में से। तो कुल मिलाकर मैं आपको ये समझाने का प्रयास कर रहा हूं कि 50 प्रश्न पहले खंड से आएंगे, तार्किक योग्यता मानसिक अभियोग्यता से, 50 प्रश्न राजस्थान जीके से आएंगे और 50 प्रश्न टीचर एप्टीट्यूड टीचिंग एप्टीट्यूड से आएंगे और शेष 50 प्रश्न हैं वो दो खंड में 20 प्लस 30, 20 इंग्लिश के आएंगे और 30 प्रश्न हिंदी अथवा संस्कृत के आएंगे। इस प्रकार हमारे पास कुल 200 प्रश्न हो जाते हैं। और प्यारे मित्रों, प्रत्येक प्रश्न 3 अंक हमें प्रदान करवाता है, करवा सकता है। तो 200 इंटू तीन करते हैं तो हमारा टोटल ये टेस्ट है, पेपर है, वो 600 नंबर का हो जाता है। कितने नंबर का हो जाता है? 600 का। ठीक है, इस 600 नंबर के प्रश्न पत्र में से आप जिस संवर्ग के कैटेगरी के वर्ग के हैं उसके अनुसार अलग-अलग वर्ग वाइज इसकी मेरिट होती है। मेरिट में 2-4 नंबर का उतार चढ़ाव रहता है, लेकिन सामान्य तौर पर मैं आपको ये बता सकता हूं, यदि 2022 की कट ऑफ मेरिट की बात करें तो लगभग 430 से ऊपर जनरल कैटेगरी वाले बालकों का, स्टूडेंट्स का सिलेक्शन हुआ था और ओबीसी वालों के लिए 410 से 430 के बीच में मेरिट अक्सर रहती है। अब 410 से 5 नंबर कम हो सकती है, 430 से 5 नंबर ऊपर भी हो सकती है। ये प्रश्न के जो डिफिकल्टी लेवल है, काठिन्य कठिनाई स्तर है, उस पर डिपेंड करता है। इसी प्रकार ओबीसी के बाद एससी, एसटी और ईडब्ल्यूएस की मेरिट उनसे नीची रहती है। ठीक है, सबसे निम्नतम मेरिट है वो एसटी संवर्ग के बालकों के लिए रहती है और वो लगभग 350 से 330 से 370 के मध्य रहती है और 370 से 390 के मध्य एससी की रहती है। ईडब्ल्यूएस की मेरिट है थोड़ी 370 से 390 के बीच आसपास यहाँ रहती है। ठीक है मित्रों, इस प्रकार ये सामान्य जानकारी बीएसटीसी और डीएलएड परीक्षा में आवेदन करने वाले या आवेदन के प्रति जिज्ञासा रखने वाले बालकों के लिए थी। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। यदि पसंद आता है तो आप आपके अपने प्यारे से YouTube channel Utthan education के साथ जुड़े रह सकते हैं, या हम आपको YouTube पर फ्री तैयारी के जो वीडियोज़ है अपलोड करते रहेंगे। और यदि आप पेड कोर्स के द्वारा सीखना चाहते हैं और अच्छा प्रदर्शन करना चाहते हैं तो उसके लिए भी हमने अभी ये बैच लॉन्च कर दिया है और उसमें पढ़ाने वाले गुरुजन भी हैं जो आपके आसपास के क्षेत्र के सबसे प्रबुद्ध और विभिन्न कॉम्पिटिटिव परीक्षाओं में श्रेष्ठता हासिल कर के सिद्ध कर चुके लोग हैं और जो स्कूल एजुकेशन, कॉलेज एजुकेशन और यहाँ तक कि बीएसटीसी क्वालिफाइड, वेल क्वालिफाइड लोग हैं, वो आपको तैयारी करवाएंगे। उनको बड़ा लंबा पढ़ाने का, सिखाने का तजुर्बा है और किसी भी मायने में कम नहीं है। पिछले कई वर्षों से ऑफलाइन एजुकेशन में आपके Utthan Education के साथियों ने ये प्रयास किया है और बहुत सारे हमारे विद्यार्थी हैं वो भिन्न-भिन्न कॉलेजेस में बीएसटीसी का प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे हैं, सरकारी सेवाओं में नौकरियां कर रहे हैं और उसके बाद बहुत आगे तक बढ़ रहे हैं। इसमें कोई शक या शुबा नहीं है। तो नया बैच हमारा प्रारंभ होने ही वाला है, 9 अप्रैल से प्रारंभ होगा। आप Utthan Education के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर इसे डाउनलोड कर सकते हैं। ये मोबाइल एप्लीकेशन है, इसके लिए आप गूगल में जाइएगा, Google Play Store, Play Store से Utthan Education मोबाइल एप्लीकेशन अपने फ़ोन में डाउनलोड कर दीजिएगा और उसके बाद आप धीरे-धीरे आगे बढ़ते रहिए। यदि आपको कहीं कठिनाई होती है या समस्या आती है तो हेल्पलाइन नंबर दे रखें, उन पर आप संपर्क करें। और मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये फीस रखी है, उसमें आपके कई सुविधाएं प्रोवाइड करवाने का हमने हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी जिम्मा लिया है। उसमें ऑनलाइन टेस्ट होंगे, साप्ताहिक टेस्ट होंगे, मेगा टेस्ट होंगे और बीएसटीसी एग्ज़ाम से जस्ट पहले अपनी योग्यता का आकलन करने के लिए प्री से पहले पूर्व प्री टेस्ट भी आयोजित करवाएंगे। और आपको सिलेक्शन होने के बाद काउंसलिंग में कहाँ किस प्रकार का कॉलेज लेना है, किस प्रकार काउंसलिंग के राउंड होंगे, आपको किस प्रकार की प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग कॉलेज भरने हैं, ये तमाम जानकारी दी जाएगी। आप यहाँ से तैयारी करते हैं तब भी, और यदि अदरवाइज कहीं से तैयारी करते हैं तो भी आपका जो प्यारा सा चैनल है Utthan Education, वो सदैव आपके साथ खड़ा रहेगा। तो तब तक के लिए आप विचार कीजिए, समझिए, सीखिए और अपने मित्रों, साथियों, संबंधियों, रिश्तेदारों, दोस्तों के बीच अधिक से अधिक इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। Thank you, धन्यवाद।